हेलो my dear students, सभी का स्वागत है इस क्लास में। हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी बच्चे बढ़िया नहीं, सुपर डुपर बढ़िया होंगे। आज बढ़िया सुपर डुपर कैसे हो सकते हैं मैम, एग्ज़ाम है जो सर पर आ चुका है और अभी तक हम लोगों ने कुछ नहीं पढ़ा है। ऐसी बात है क्या? देखो, ऐसी चीज़ है कि बाकी सब्जेक्ट में चीज़ें थोड़ी अलग होती हैं, हमारे सब्जेक्ट में कुछ ज़्यादा अलग होती हैं। हमारे सब्जेक्ट में ऐसा होता है कि बच्चे क्या करते हैं, शौक शौक में IP या CS ले लेते हैं और शुरू शुरू में बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ते हैं। फिर जो है मे भी हो सकता है बाद में थोड़ा सा पता चले कि भाई मेरा इंटरेस्ट ही नहीं है सब्जेक्ट के अंदर, मैंने तो ऐसे ही देखा सॉफ्टवेयर इंजीनियर मुझे शब्द अच्छा लगा और मैंने इसको ले लिया है ना। अब मुझे प्रोग्रामिंग पल्ले नहीं पड़ रही है, पल्ले नहीं पड़ रही है, या फिर कह लो कि भाई मेरा एक इंटरेस्ट है जो नहीं बन रहा है उसके अंदर, है ना। आ, या फिर आपने क्या लिया, IPCS ले लिया और जेई नीट की वजह से पढ़ने का टाइम नहीं मिला। कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो शुरू से अच्छे से पढ़ करके चल रहे होंगे, कुछ बच्चे होंगे कि जो पढ़ रहे हैं फिर जेई नीट को प्रिपेयर कर रहे हैं, फिर थोड़ा सा पढ़ रहे हैं, तो मतलब काफ़ी टाइम से चीज़ें हैं जो करी नहीं होंगी उन्होंने, मतलब पढ़ा तो होगा, है ना। और एक बच्चे होंगे जिन्होंने पता नहीं किस वजह से IPCS लिया होगा और पढ़ा ही नहीं है, बिल्कुल भी कुछ नहीं आता, ठीक है। मतलब और कुछ ऐसे भी हो सकते हैं जिनको प्रोग्राम्स आते होंगे और मतलब जो है बाकी चीज़ों में हाथ टाइट होगा तो वो तो चलो निकल जाएंगे, चल जाएगा उनका, है ना। और कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिनको बाकी चीज़ें तो ठीक है लेकिन प्रोग्रामिंग में बड़ी दिक्कत होती है, मतलब प्रोग्रामिंग का पी भी है ना जो, वो भी दिक्कत करता है। तो मतलब ऐसे अलग अलग कैटेगरी के बच्चे हैं जो होंगे। तो अब ऐसे में कहानी ये आती है कि हमारा ये जो सब्जेक्ट है ना, ये टू टोटल है जो पी फॉर प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, और फिर इसमें चीज़ें करें तो करें कैसे, क्योंकि प्रैक्टिकल चीज़ है तो वो एक दिन में तो होगी नहीं, है ना, कि भाई एक दिन में कोई, मैं आपको ऐसा कोई जादू की झड़ी बताऊं और एक दिन में आप सारी चीज़ें इसमें से देख करके मतलब कर लो। भाई प्रैक्टिकल चीज़ें हैं तो प्रैक्टिकल उसी हिसाब से आएगा। जैसे कि अगर आप आज आए हो मेरे पास कि मुझे फुटबॉल सिखा दे, अब फुटबॉल पूरा प्रैक्टिकल है, थ्योरी में तो चीज़ें आप रट भी लोगे लेकिन प्रैक्टिकल के लिए I need time, वही चीज़ यहाँ पर है। और अच्छी चीज़ ये है कि आपके पास में टोटल 10 से 11 दिन का टाइम है, राइट। आज से अगर हम देखें आपके 23 तारीख को आपका एग्ज़ाम है, या फिर अगर आप बाद में भी इस लेक्चर को कभी देख रहे होंगे अपने यूनिट टेस्ट या फिर नेक्स्ट ईयर भी प्री बोर्ड वगैरह से पहले, तो भी कूल है, क्योंकि चीज़ें थोड़ी ना बदलेंगी, है ना, बातें तो खैर वैसे ही रहेंगी। अब ऐसी चीज़ है कि सवाल लमसम ये सा है कि भाई हमें कुछ आता नहीं है, ठीक है, या फिर कुछ आता भी है तो पता नहीं है कि हमें आता है कि नहीं आता है, तो हम बीच में फंसे हुए हैं कुछ, ठीक है। कहानी जब ऐसा कुछ मोड़ ले रही है कि हमें कुछ आता है कि नहीं आता है, हम बीच में से कुछ फंसे हैं, तो इस मझधार के अंदर से जो है निकालने के लिए एक शख्स आता है और वो शख्स हैं जी हम। पूरा क्रेडिट नहीं लेना चाहते हैं यहाँ पर, ठीक है, क्रेडिट आपको भी है जो देना चाहेंगे। तो क्या आप तैयार हो?
कि तो क्या आप तैयार हो इस जर्नी के लिए? बिल्कुल तैयार हैं, है ना? तो चलिए इस जर्नी पर सवार होते हैं और सबसे पहले कहानियाँ और किस्से और बातें सुनते हैं यहाँ पर आपके Syllabus की। कोई ऐसा बच्चा इस क्लास के अंदर जिसने आज पहली बार Syllabus के दर्शन करने हैं, ऐसा कोई बच्चा? हाँ हाँ, मैंने computer science का भी कुछ ऐसा ही करवाया था, तो उसमें काफ़ी बच्चे थे जो नीचे मीमी लिख रहे थे। आप में से कोई है ऐसा? हाँ, कोई बात नहीं, अगर आप भी कहोगे कि मैम पहली बार देख रहे हैं तो हम बुरा नहीं मानेंगे, है ना। इससे खैर हौसला ही मिल रहा होगा बाकी बच्चों को कि भाई देख ये तो Syllabus भी पहले देख रहा है, मैंने दो दिन पहले तो देख लिया कम से कम, है ना। ओके, तो चलिए अब Syllabus की कहानी कुछ ऐसे आती है कि भाई लंबा चौड़ा डिस्कशन तो होगा नहीं, छुट्टू सा डिस्कशन होगा। यहाँ पर बात कर रहे होंगे Informatics Practices की। अब कहानी कुछ ऐसे है कि अगर आप अपने पेपर को अच्छा करना चाहते हो, कोई भी कैटेगरी क्यों ना हो, तो शुरू से ना आप इन दोनों पर ज़्यादा ध्यान है जो दे करके चलो। नेटवर्किंग और सोसाइटल हो जाते हैं अगर आप इनके पी वाई क्यूज़ भी है जो कर लोगे, क्योंकि ये दस दस नंबर है। बाकी सत्तर में से मेरे बच्चे पचास नंबर आप लोगों के इन दोनों सेक्शन से हैं, तो हर दूसरा या तीसरा क्वेश्चन आपको इसी में से आ रहा होगा। और कहानी ऐसे भी है कि ये दोनों तो ठहरे थियोटिकल, है ना, तो थियोटिकल के अंदर कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंस बनता रहता है। बस बात आती है प्रैक्टिकल वालों के अंदर, जहाँ प्रैक्टिकली चीज़ें हो रही होती हैं, है ना, तो उसमें थोड़ी सी दिक्कत आपको सहनी पड़ सकती है। बाकी चलिए कहानी अब कुछ इसी तरीके से है, तो हम कहानी को थोड़ा आगे बढ़ाते हैं और पच्चीस पच्चीस नंबर मैंने आपको बता दिए। अब ऐसी चीज़ है कि इसी चैनल के ऊपर हम लोग आ, कल कितनी तारीख है, तेरह, देखो सीधी बात बता दें, कल थोड़ी सी कोई दिक्कत आ सकती है, क्लास को आगे पीछे रीस्केड्यूल किया जा सकता है, लेकिन आ, मैंने पाँच बजे का टाइम एक बार तो लगा दिया है, बाकी देखते हैं क्योंकि कल कोई अर्जेंट काम है जो मुझे आ सकता है। बट क्लास जो कल होनी है वो कल की डेट में होगी, चाहे मैं रात के बारह बजे ही क्यों ना लूँ, ठीक है। तो इतनी टेंशन नहीं लेनी, ठीक है। अगर मैंने कह दिया कि पाँच बजे तो कल कल ये दिक्कत आ सकती है। अगर वो दिक्कत कल नहीं आई तो मे बी हो सकता है परसों आए, तो वो दिक्कत आएगी ज़रूर, मतलब ठीक है, एक दिन के लिए, आज या कल, कल या परसों के अंदर से। बाकी हम टालने की कोशिश है जो उसमें करेंगे। तो सीधी चीज़ आपको पहले बता देते हैं, ठीक है, कि अगर क्लास आगे पीछे भी थोड़ा सा टाइम टेबल कल या परसों में से किसी भी एक का होता है तो घबराना नहीं है। अब दूसरी चीज़ आती है कि यहाँ से आता है जी हमारा उठ करके पांडा पार्ट वन, छुट्टू सा तो है, इसके वन शॉट ऑलरेडी मैंने करा रखे हैं। लाइव क्लास जो मैंने कहा कि कल हम पाँच बजे से शुरू करेंगे, सीरीज़ है आपके पास में, डेटा फ्रेम है आपके पास में। अब इसमें क्या है कि यार प्रैक्टिकल जितनी भी चीज़ें हैं ना वो एक बार खुद से आंखों के आगे से और हाथों के आगे से निकाल कर निकाल लो, ठीक है। आप इसमें किसी चीज़ का रट्टा नहीं मार सकते हो, मारने की कोशिश करोगे तो मैं कहूँगी that is wastage of time, ठीक है, क्योंकि वो चीज़ें प्रैक्टिकल चीज़ें कैसे दिमाग में घुस जाएंगी यार कि तुम उसको रट्टा मारने के लिए बैठोगे, तो प्रैक्टिकल तुम्हें निकालना ही पड़ेगा हाथों से, ठीक है। तो मैंने जितनी भी चीज़ें वन शॉट में भी बता रखी है या कल से भी जो स्टार्ट करेंगे, टोटली एवरीथिंग प्रैक्टिकल होगा। तो आप या तो उन वीडियोस को साथ साथ उसके प्रैक्टिकल कर लो या कैसे भी प्रैक्टिकल निकालना ही पड़ेगा। अब अच्छी चीज़ ये है कि आपके पास में कोई computer science की तरह कोई प्रोग्राम्स वगैरह नहीं आते हैं, तो आपको वही चीज़ें हैं जो आपको करनी है, उसी में से आपकी चीज़ें आ जाएंगी।
सी एस वी को भी दो चार बार एक्सपोर्ट इंपोर्ट कर करके देख लेना, to C S V underscore है ना, तो ये जो जितने भी फंक्शन है, ठीक है, रीड अंडरस्कोर वाला और टू सी एस वी वाला है ना, तो उसको करके देख लेना। डेटा विजुअलाइजेशन में ज़्यादा कुछ नहीं आता है, बस इसका वन शॉट इज़ इनफ, ज़्यादा एक ही क्वेश्चन आपको आता है, ठीक है। इसके अंदर से एक एक क्वेश्चन आता है जो मतलब प्रैक्टिकल टाइप का होता है, एक आधा क्वेश्चन और आपसे छुट्टू पुट्टू सा पूछा जा सकता है और शुरू के अठारह क्वेश्चन के अंदर से। हाँ, कहानी इसमें से है जो अच्छी खासी आपसे पूछी जाएगी, ठीक है। तो ये आपको बहुत अच्छे तरीके से आने चाहिए। ये फंक्शंस में फंक्शन मिक्स होकर के पूछे जाते हैं, बट चिंता वाली बात नहीं है क्योंकि ये भी ऐसे हो जाएंगे, ठीक है। ओके, तो अब देखिए आपको, हाँ, इनमें से काफ़ी क्वेश्चन आते हैं। इस ये काउंट काउंट स्टार के बीच में नाव के नाव वाला है, बहुत क्वेश्चन आते हैं इसके, मतलब आते ज़रूर हैं बहुत का इन द सेंस कि ऐसा नहीं कि दस बारह क्वेश्चन। हाँ, ग्रुप बाय से आपको चार से पाँच क्वेश्चन कह सकते हो, हैविंग भी मिक्स करके, ऑर्डर बाय से एक से दो, और यहाँ से भी आपको दो चार चार एक क्वेश्चन है जो बन सकते हैं। बाकी काउंट काउंट स्टार के बीच में अंतर मैं बता ही रही हूँ। हाँ, नेटवर्किंग के अंदर से देख लीजिए, आपको चार से पाँच नंबर का केस स्टडी बेस आएगा, पीछे बच जाएंगे आपके चार से पाँच नंबर ही, अगर चार है तो आपका मान लो पाँच या छः नंबर है ना। तो अब ये बात आती है कि उसमें से आपको थियोटिकल आएगा। अगर थियोटिकल पर ध्यान देना चाहती हूँ ना तो ध्यान से सुनना, इसकी थ्योरी में से मैं अगर आपसे कुछ भी पूछूं तो आप मुझे यही कहोगे कि मेरे को सारी चीज़ें पता है इसके अंदर से। द डिफरेंस बिटवीन स्टैटिक और डायनामिक, आपके पास में वेब पेज वेबसाइट के बीच में, स्टैटिक डायनामिक के बीच में, ब्राउज़र, ये एड ऑन, ये ये इनके बारे में आपको चीज़ें पता होनी चाहिए। और ऐसे पता होनी चाहिए कि जैसे मतलब चाबी भर दो ना, आप रुकने नहीं चाहिए। मतलब इसकी थ्योरी पूरे में से मैं यही कहूँगी कि अच्छे से याद कर लेना। और ये मैंने पहले दिन से चीज़ बोली, आज पहली बार नहीं बोल रहे हैं। अगर टाइम मिले तो आप टोपोलॉजी वगैरह को भी और इनकी भी फुल फॉर्म्स वगैरह, फुल फॉर्म्स और आ, मतलब एडवांटेज डिसएडवांटेज ये देख लेना, क्योंकि इसमें डायग्राम बन जाते हैं तो क्वेश्चन थोड़े से ईजी हो जाते हैं आपके लिए, मार्क्स गेनिंग मतलब, ठीक है। बाकी इनको भी है जो आप देख करके तो ऑफकोर्स चलोगे ही। बाकी इनमें से आपको जो है एक भी चीज़, क्योंकि थ्योरी वाली चीज़ें यहाँ से फंसती हैं। फिर आता है सोसाइटल इम्पैक्ट, इसको अच्छे से आपको पढ़ना है और इसके पी वाई क्यूज़ करने हैं, बस दो ही चीज़ें आप करोगे तो ये इनफ हो जाएगा। एन सी ई आर टी भी फॉलो कर सकते हो, नीचे जाने की ज़रूरत है नहीं। तो ये आपका सिलेबस था। अब यहाँ से अगर आप उठाते हो आपका सैम्पल पेपर, तो सैम्पल पेपर की कहानी भी आप थोड़ी सी देख लो, ठीक है। तो कहाँ है हमारा इन्फॉर्मेटिक्स? <clears throat> तो देखिए सैम्पल पेपर की कहानी के अकॉर्डिंग आपको चीज़ें हैं जो करनी है, ठीक है। तो इसमें देखिए आपके पांच सेक्शन हैं, तो थोड़ा सा एक बार इसको नज़र ज़रूर मारना और हो सके तो इसको एक बार सॉल्व है जो ज़रूर करना। बाकी चीज़ें बहुत ईजी हैं कि शुरू के अठारह क्वेश्चन एम सी क्यूज़ में हैं, ठीक है। और आपको देखो इस तरीके से आपकी कमांड्स वगैरह आएंगी और आ, कोशिश करिएगा कि सारी कमांड्स को आप लिख सको, ताकि लिखोगे तो आपकी कटिंग वटिंग की दिक्कत है जो बिल्कुल कम हो जाएगी। अब कहानी आती है यहाँ पर कि हम पढ़ें तो पढ़ें कहाँ से। अब ऐसी चीज़ है कि मैंने इसी चैनल पर आप लोगों के लिए ऑलरेडी चीज़ें डाल रखी हैं, लेकिन कल पाँच बजे से भी हम लाइव है जो आएंगे रोज़। और दूसरी चीज़ ये है लाइव सेशन का लिंक, लेकिन अगर आपके पास में बाकी टाइम बचता है तो आप यहाँ से चीज़ें ज़रूर कवर कर लीजिए। ये Full Networking की ये मैंने टेलीग्राम पर शेयर कर रखा है, ठीक है। अदरवाइज़ इसकी डिस्क्रिप्शन में भी आपको मिल जाएगा। डेटा स्ट्रक्चर, डेटा स्ट्रक्चर तो खैर आपके है नहीं, ये बड़ी दमदार रहेगी, पाँच मिनट में सारे टॉपिक्स कवर हो रखे हैं, वन शॉट्स यहाँ डाल रखे हैं, ठीक है। हंड्रेड प्रोग्राम्स खैर आपके लिए नहीं है। और फिर नीचे आएंगे तो हम लोग Guess Paper IP के लिए ऊपर देखो CS के लिए, तो ये यहाँ से आपको चीज़ें मिल जाएंगी। I P C S पाँच नंबर पाँच मिनट में, है ना, ठीक है। तो यहाँ से कहने का मतलब है कि आपको पता चल जाएगा कि आपके कौन कौन से टॉपिक हैं और यहाँ से आप उसको अच्छे से पढ़ भी लोगे। तो मैंने सबके सामने देखो डेटा विजुअलाइजेशन IP है, IP है, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि आप इन चीज़ों को अवश्य बहुत ही अच्छे तरीके से एक बार देख लीजिएगा। ओके, ठीक है मैम जी, राइट। और दूसरी चीज़ कि मैं Unacademy प्लस प्लस नहीं स्पेशल क्लास के ऊपर आप लोगों का इलेवन डे प्लेज करा रही हूँ। अब इस प्लेज के अंदर क्या है, इस प्लेज के अंदर कहानी इतनी है कि हम लोग एमसीक्यूज़ के वाइज क्वेश्चंस हैं जो बेसिकली कर रहे होंगे, ठीक है। एमसीक्यूज़ वाइज का मतलब क्या है कि यहाँ पर आप लोगों के खुद के आपके रिस्पॉन्स मुझे हैं जो पता चल रहे होंगे। तो आप जब पढ़ लोगे चीज़ें, उसके बाद में यहाँ करके चीज़ें करोगे तो आपको काफ़ी सारा कॉन्फिडेंस है जो बिल्डअप होगा। It's like आपका मॉक टेस्ट, ठीक है, राइट। हाँ, और चीज़ें भूलनी नहीं है आपको, थ्योरी में कुछ भी ऐसा लिखने में नहीं आता है कि कोई आपको बड़ी कहानियाँ ऐसी लिखनी है, आपको वही चीज़ें आती हैं, मतलब प्रैक्टिकल चीज़ें ज़्यादा आती हैं। और नेटवर्क, उसकी नेटवर्किंग की थ्योरी का मैंने आपको बता ही दिया है, ठीक है। तो ये इलेवन क्लासेस इसके अंदर आपको मिल रही होंगी और ये सवा आठ बजे क्लास होगी। बस दो दिन, एक पंद्रह तारीख को और एक सत्रह तारीख को आपकी क्लास टेन फोर्टी फाइव पर है। मैं दिखा दूँ, सत्रह तारीख कहाँ है, ये देखो, ठीक है। एक तो सत्रह को और एक पंद्रह को, ठीक है, राइट। तो ये दो दिन आपको दिक्कत होगी टेन फोर्टी फाइव की, बाकी आपकी क्लासेस सारी की सारी नाइन फोर्टी फाइव पर, सॉरी एट फिफ्टीन पर एवरी डे होने वाली है, ठीक है। तो ये कहानी रही हमारी। और वैसे आप टेलीग्राम, सॉरी इस पर जाओगे हमारे इस पर चैनल पर, तो चैनल पर जैसे ही आप गए तो देखिए कितनी सारी Playlist हैं। अब नीचे देखिए आप, आप एक से एक चीज़ है, मतलब कह के तो देखो कि मैम ये बता दो, सो सारी चीज़ें बता रखी मैंने यहाँ पर, ठीक है। आपका डेटा विजुअलाइजेशन हो गया, एवरीथिंग, तो यहाँ से भी आप चेकआउट चीज़ें कर सकते हो। I hope ये चीज़ें आपको बड़ी हेल्प करेंगी एंड बिल्कुल हेल्प के लिए तो चीज़ें बनाई हैं, हेल्प के लिए तो ये लेक्चर है, ठीक है। अब मैं आपको अगले सेशन के अंदर ये बताऊंगी कि आप कहाँ से नोट्स वोट्स डाउनलोड है जो कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं आपको अगली क्लास में। Bye bye. And yes, channel को यार सब्सक्राइब करो, इतनी सारी चीज़ें आप ही के लिए हो रही हैं, ठीक है।